studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों 2020 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आया था, अगर आपको याद हो। उसके बाद से कई सारे चेंजेस किए जा रहे हैं हमारे स्कूल सिस्टम में। यहां पर कल से एक चर्चा हो रही है कि CBSE बहुत जल्द क्लास 9 से 12th के बीच में जो एग्जाम्स कंडक्ट किए जाते हैं उसमें ओपन बुक एग्जाम ला सकता है। ये आप देख सकते हो, CBSE plans pilot run of open book exams in select schools. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे। यहां पर मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि आखिरकार ये ओपन बुक एग्जाम होता क्या है, मतलब कि इसका इंपैक्ट स्टूडेंट्स के ऊपर कैसा होता है, क्या ये आसान होता है या फिर डिफिकल्ट होता है, वो सारी चीजें जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप हमारे फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि 26 ऑफ February से स्टार्ट हो रहा है। इसके अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ। लेकिन अगर आप इस साल मई में होने वाला जो प्रीलिम्स का एग्जाम है उसको फोकस करना चाहते हैं तो उसके क्रैक करने के लिए हमारा सक्सेस इन प्रीलिम्स का प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। इनको अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, Central Board of Secondary Education CBSE, उन्होंने प्रपोज किया है एक पायलट स्टडी ताकि जो फिजिबिलिटी है ओपन बुक एग्जाम्स की for class 9th to class 12th ये यहां पर कराई जा सके। बताया जा रहा है कि नवंबर दिसंबर के महीने में इसी साल जो पहला पायलट प्रोजेक्ट है ओपन बुक एग्जाम का वो कंडक्ट किया कराया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, जो क्लास 9th और क्लास 10th के लिए इंग्लिश, मैथमेटिक्स और साइंस में ओपन बुक एग्जाम्स होंगे कुछ सेलेक्टेड स्कूल्स में। ध्यान रखिएगा, ये एक पायलट स्टडी है, मतलब कि ये, ये एक तरह से कुछ चीजों की जानकारी इकट्ठा करने के लिए कराया जा रहा है और अगर ये सक्सेसफुल होता है तो इसको आगे चलकर पूरी तरह से इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा। उसी प्रकार से क्लास 11th और 12th के लिए भी आप देख सकते हो इंग्लिश, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी के लिए जो ओपन बुक एग्जाम्स है वो कंडक्ट कराए जा सकते हैं। और ये सब कुछ मैं आपको बता दूं, पिछले साल अगर आपको याद हो NCF national curriculum framework release किया गया था। देखो, एक तो होता है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, वो आपको याद होगा, वो 2020 में आया था। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी तो क्या होता है, एक ढांचा है, मतलब कि हमें बताता है कि किस दिशा में जाना है, लेकिन जो उसके डिटेल्स होते हैं ना वो आपको नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में देखने को मिलते हैं। तो ये आपका 2023 में रिलीज किया गया था और उसमें इस तरह का, मतलब कि यहां पर जो ओपन बुक एग्जाम हो गया, इस तरह की चीजों को ज्यादा बल देने की कोशिश की गई थी उसके अंदर, और उसी के वजह से CBSE ने इसको प्रपोज किया है। दो, मैं आपको बता दूं, ये जो ओपन बुक एग्जाम का पायलट प्रोजेक्ट होगा इसमें बेसिकली CBSE जो डेटा है उसको कंपाइल करने की कोशिश करेगी, जो टीचर्स के फीडबैक्स हैं, स्टूडेंट्स के फीडबैक हैं, उनको लेने की कोशिश करेगी कि इसको और बेहतर तरीके से कैसे इंप्लीमेंट किया जा सकता है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, CBSE जो है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से मदद ले रही है कि इसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाए। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि ये open book exam होता क्या है। देखो, open book exam में जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अपने बुक्स और नोट्स को रेफर कर सकते हैं। ये सबसे सिंपल भाषा में अगर मैं आपको बताऊं, मतलब कि अगर आप open book exam में एग्जाम लिखने जा रहे हो कहीं पर भी, तो आप अलाउड होगे कि आप बुक्स ले जा सकते हो, अपना नोट्स ले जा सकते हो और जो एग्जाम में क्वेश्चंस हैं उसके हिसाब से आप आंसर कर सकते हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखिएगा, ये दो तरीके के हो सकते हैं। Open book exam एक होता है रिस्ट्रिक्टेड टाइप, दूसरा होता है फ्री टाइप। रिस्ट्रिक्टेड टाइप में क्या होता है कि पहले से ही CBSE आपको बता देगी कि आप ये वाले मटेरियल ले जा सकते हो, बस उसके अलावा कोई और मटेरियल नहीं ले जा सकते, और उसी मटेरियल में से आपको जो पूरा आंसर्स वगैरह है जैसे भी है आपको लिखना होता है। जो फ्री टाइप वाला एग्जाम होता है open book exam, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होता है, वहां पर आपको जो मर्जी चाहे जैसा मर्जी चाहे वो आप ले जा सकते हो, उसमें कोई आपका रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, जो भी बुक्स आपको ले जानी है वो ले जा सकते हैं। लेकिन यहां पर आपको समझना है कि जो open book exam होता है वो जो नॉर्मल एग्जाम्स होते हैं जिसको क्लोज्ड बुक एग्जाम कहते हैं, जहां पर नॉर्मल हम हम सब बड़े हुए हैं जो, जो एग्जाम देखे, तो उनसे काफी अलग होता है। देखो, जो क्लोज्ड बुक एग्जाम होता है जो हम आज तक देते आए हैं, उसमें आपने देखा होगा कि काफी ज्यादा जो स्टैटिक पार्ट होता है, जो डेटा वाला पार्ट होता है, इंफॉर्मेशन वाला पार्ट होता है, वही आपसे पूछा जाता है। ठीक है, जैसे कि इन्फ्लेशन हो गया तो इन्फ्लेशन क्या होता है वो आप लिख सकते हो। अब मान लो open book exam में अगर आपसे पूछा जाएगा कि what is inflation, तो ऑब्वियस सी बात है ना, आप, आप आसानी से कॉपी करके उसको लिख पाओगे। लेकिन open book exam में मैं आपको बता दूं, यहां पर इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं होते हैं। जो क्वेश्चंस होते हैं वो बेसिकली कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं इन्फ्लेशन की ही बात करूं तो इन्फ्लेशन अगर देश में है तो उसको सॉल्व करने के लिए, उसको कम करने के लिए क्या स्टेप लेना चाहिए, क्या मॉनेटरी पॉलिसी बेटर रहेगा, फिस्कल पॉलिसी बेटर रहेगा, आरबीआई इसमें क्या कर सकती है। मतलब जो कॉन्सेप्ट्स होता है ना, मतलब कि अगर इन्फ्लेशन है तो आरबीआई को रेपो रेट क्या उसको बढ़ाना चाहिए, घटाना चाहिए, तो वो सारी चीजें जब तक आप कॉन्सेप्ट नहीं समझोगे तब तक आंसर नहीं कर पाओगे। और open book exam होता ही इसीलिए है ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है उसको बेहतर की जा सके, जो आपका एनालिटिकल स्किल्स होता है ना उसके ऊपर फोकस किया जाता है open book exam में, रादर देन रोट लर्निंग। मतलब कि मुझे भी याद है बचपन में क्या होता था कि कुछ चीजें नहीं समझ में आ रही हैं, भैया मुझे नहीं पता कि आ, वो होता क्या है, तो क्या करते हैं हम लोग यूजुअली उसको लर्न कर लेते हैं, बाय हार्ट रोट लर्निंग कर लेते हैं, और जैसे एग्जाम में आंसर क्वेश्चन आया उससे रिलेटेड और तुरंत उसको लिख दिया, तो मार्क्स तो मिल जाते हैं, लेकिन क्या मेरी अंडरस्टैंडिंग उससे बढ़ी थी? नहीं बढ़ी। तो इसी की वजह से यहां पर धीरे धीरे जो पूरा एजुकेशन का सिस्टम है वो अब आगे चलकर आपको Open Book Exams की तरफ जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या भारत में जो Open Book Exams का कॉन्सेप्ट है, क्या ये इंडियन स्टूडेंट्स के लिए कोई नया कॉन्सेप्ट है? देखो, दुनिया भर में अगर आप देखोगे तो कई जगह इसको बड़े स्तर पर इंप्लीमेंट किया जा रहा है, लेकिन भारत में भी मैं आपको बता दूं कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। इनफैक्ट CBSE ने ही 2014 में इसी तरह का एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था जिसका नाम था ओपन टेक्स्ट बेस्ड assessment. यहां पर बेसिकली क्या कोशिश थी, ये थी 2014 में CBSE चाहता था कि स्टूडेंट्स के ऊपर जो, जो बर्डन होता है ना, मग, मग करने, मगिंग अप हम कहते हैं ना, कि उसको एकदम रोट लर्निंग कर लो, एकदम बाय हार्ट लर्न कर लो उसको, ठीक है। वो सारी चीजें हटाकर CBSE चाहता था कि जो स्किल्स होती हैं इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की, वो स्टूडेंट्स के अंदर लाई जाएं। और इसके लिए भी यहाँ पर क्लास नाइन्थ में इसको इंप्लीमेंट किया गया था for Hindi, English and mathematics, science, social science. और जो क्लास इलेवेंथ का फाइनल एग्जाम है उसमें इकोनॉमिक्स, बायोलॉजी, ज्योग्राफी में 2014 में CBSE ने इसको इंट्रोड्यूस किया था। और इसमें बेसिकली ये था कि चार महीने पहले आपको मटेरियल दे दिया जाता था कि इसमें से क्वेश्चंस वगैरह पूछे जा सकते हैं और उसके हिसाब से आपको जाकर आंसर लिखना होता था। लेकिन 2017-18 में ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है ओपन टेक्स्ट बेस्ड assessment का, इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया, क्योंकि यहां पर CBSE को लगा कि जो क्रिटिकल एबिलिटीज चाहते थे वो इस कॉन्सेप्ट से वो स्टूडेंट्स में नहीं आ पा रहा है, ठीक है, तो इसको डिसकंटिन्यू हो गया था। लेकिन मैं आपको बता दूं, हायर एजुकेशन में अगर आप देखोगे ट्वेल्थ के बाद जो हायर एजुकेशन होता है उसमें ये काफी कॉमन है। जैसे 2019 में जो All India Council for Technical Education है उन्होंने Open Book Exams अलाउ कर दिया था इंजीनियरिंग कॉलेजेस के अंदर, क्योंकि एक एडवाइजरी बॉडी की रिकमेंडेशन आई थी, उसके हिसाब से उन्होंने 2019 में इसको अलाउ कर दिया था। इनफैक्ट अगर आपको याद हो कोविड पैंडमिक के दौरान, और मुझे मैं याद है कि मैंने इसको लेकर एक वीडियो बनाया था आपके लिए अलग से, तो पैंडमिक के दौरान भी कई सारे जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया हो गया, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, तो वहां पर भी Open Book Exams के जो कॉन्सेप्ट है वो लाए गए थे। इनफैक्ट आईआईटी दिल्ली, इंदौर, आईआईटी बॉम्बे, वहां पर भी ये वाला जो Open Book Exams है वो कंडक्ट किया गया था। रिसेंटली अगर आप देखोगे तो केरला के अंदर जो higher education exam reforms commission है उन्होंने भी इस चीज को लेकर रिकमेंडेशन दिया है, बट उन्होंने सिर्फ इंटरनल और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के लिए कहा है कि Open Book Exams अलाउ करना चाहिए। क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि क्या ये एग्जाम्स आसान होते हैं? मतलब देखो, बचपन में मैंने सुना था इसके बारे में, एंड I am sure कि आप लोगों ने भी, कई लोगों ने आपने सुना होगा कि जब आप पढ़ाई करते होगे कि Open Book Exams होता है, ऐसा कॉन्सेप्ट होता है, तो हमें तो बड़ा मजा आ रहा था सोच के कि यार ऐसा कुछ हो जाए तो मजा आ जाएगा, मतलब बुक सामने है और फिर तो क्या है, फिर तो छापना स्टार्ट कर देंगे और फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ऐसा सोचा करते थे। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे जो Open Book Exams होता है वो वो काफ़ी डिफिकल्ट होता है क्लोज्ड बुक एग्जाम्स में। क्लोज्ड बुक वाले में जो हम नॉर्मल एग्जाम्स देते हैं उसमें तो क्या है, आपका इंफॉर्मेशन डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आप आसानी से उसको करके आ जाते हो। लेकिन यहां पर it goes beyond facts and definition. यहां पर टीचर्स के लिए भी क्वेश्चन बनाना open book exam में टफ हो जाता है, क्योंकि आप डायरेक्ट क्वेश्चन तो बना नहीं सकते हो, यहां पर आपको कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन बनाने होंगे, उसमें आपको टाइम लगेगा, मेहनत लगेगी, तो ये काफी डिफिकल्ट होता है ये इस तरह के एग्जाम, इट्स नॉट ईजी। तो ध्यान रखिएगा, open book exam में स्टूडेंट्स को आंसर करना ये आप सिर्फ मग करके, सिर्फ रोट लर्निंग करके नहीं कर सकते, आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा तभी वो आप आंसर कर पाओगे। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार CBSE अब इसको प्रपोज क्यों कर रही है। देखो क्या है ना कि इस समय स्कूल एजुकेशन सिस्टम के अंदर कई सारे रिफॉर्म्स लाए जा रहे हैं और उसी के आधार पर यह वाला भी CBSE चाहती है कि रिफॉर्म फाइनली लाया जाए। जैसा मैंने आपको बोला कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आया था 2020 में, उसमें डायरेक्ट इसका मेंशन नहीं था open book examination लाने का, लेकिन उसके अंदर सजेस्ट किया गया था कि कहीं ना कहीं जो अभी इस समय रोट मेमोराइजेशन का कॉन्सेप्ट चल रहा है स्कूलों के अंदर, उससे हटकर हमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड लर्निंग की तरफ जाना चाहिए। तो CBSE उसी चीज को इंप्लीमेंट करना चाहता है। फॉर इंस्टेंस यहां पर हम फोटोसिंथेसिस की बात करते हैं, तो इसमें फोटोसिंथेसिस का कॉन्सेप्ट क्या है सिर्फ यही नहीं पता होना चाहिए, यहां पर एक्चुअल में उसको प्रोसेस कैसे कर सकते हैं, उसको डेमोन्स्ट्रेट कैसे कर सकते हैं, उसका सनलाइट का जो इम्पैक्ट जो होता है सनलाइट का प्लांट के ऊपर वो कैसा होता है, तो वो जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना वो पता हो, ऐसा न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बताया गया था कि हमें करना चाहिए। सिमिलरली जो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आया था पिछले साल 2023 में, उसमें भी बोला गया था कि हमें रोट लर्निंग से हटना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होता है आज के डेट में जो स्कूल सिस्टम है उसमें सबसे बेस्ट अगर मतलब उसमें जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ आपको देखने को मिलेगी वो यही है कि it focuses on measuring rote learning. और वर्स्ट अगर आप देख सकते हो तो बच्चों में एक डर क्रिएट करता है, एग्जाम्स आने वाला होता है, बच्चों में डर हो जाता है। लेकिन आप सोच के देखिए, अगर आपने साल भर में अच्छे से पढ़ाई की होगी, आप क्लास में अटेंटिव रहे होगे, आपने कॉन्सेप्ट्स को समझा होगा, तो आपको लगता है कि क्या आपको एग्जाम में डर लगेगा? नहीं लगेगा, मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तो इसीलिए यहां पर चाहते हैं कि इससे हमें जो फियर वाला, जो डर वाला माहौल है उससे हटना है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि क्या इसको लेकर कोई स्टडी हुआ है, क्या कोई रिसर्च वगैरह हुआ है जिससे हम कह सकें कि हाँ open book exam बेहतर है, क्या है? मैं आपको बता दूं 2021 में स्टडी कंडक्ट किया गया था अमंग मेडिकल स्टूडेंट्स, जो एम्स भुवनेश्वर के मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, तो उनसे जब उससे पूछताछ की गई open book exams को लेकर, तो उन्होंने कहा कि हाँ इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है कि ये स्ट्रेसफुल कम होता है, हमें उतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होता open book exam में। इसके अलावा भी आप देखोगे तो फॉरेन में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस के द्वारा पब्लिश किया गया था एक स्टडी, और उसमें यहां पर देखा गया था कि 2020 में जो open book exam हुआ था, ऑनलाइन था ये एक्चुअली कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है, तो उसमें कैसा था चीजें, तो उसके अंदर 98 स्टूडेंट्स जो हैं उनके ऊपर स्टडी कंडक्ट हुई थी जिसमें 21% फेल हो गए थे और 78% पास हो गए थे। और इसमें से जिन लोगों ने फीडबैक दिया था उनका सबसे बड़ा कहना था कि हमें सबसे बड़ा एडवांटेज है कि ये स्ट्रेस फ्री है, लेकिन उनके लिए डिसएडवांटेज ये था कि कुछ कनेक्टिविटी वगैरह के इश्यूज आ रहे थे। देखो ये सब तो ठीक हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, नेटवर्क कनेक्टिविटी इशू आज के डेट में काफ़ी बेहतर हो गई हैं। लेकिन 2021 में एक स्टडी किया गया था, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एक्चुअली डीयू के जो स्टूडेंट्स हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के, उन उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा Open Book Exams को लेकर। तो देखिए उनसे जब पूछताछ किया गया तो उनका कहना था कि देखिए Open Book Exams का कॉन्सेप्ट तो बढ़िया है, हमें अच्छा लगता है, स्ट्रेस फ्री रहता है, लेकिन यहां पर क्या है ना, अल्टीमेटली स्टूडेंट्स को उस हिसाब से पढ़ाना भी तो चाहिए। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम Open Book Exams क्यों करा रहे हैं, ताकि बच्चों को जो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड चीजें हैं वो अच्छे से समझ में आए। लेकिन क्लास में अगर जो टीचर आ रहा है पढ़ा रहा है वो अगर उस तरह से प्रिपेयर नहीं कर रहा है बच्चों को, अगर वैसे ही पढ़ाता रहेगा जैसे आज तक पढ़ाता आया है, तो वो प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी चीजें। तो वैसा नहीं होना चाहिए। यहां पर जो स्किल्स हैं बच्चों में Open Book Exams को लेकर वो भी बिल्ड करना बहुत जरूरी है। तो इस तरह से चीजें होने वाली हैं। अब देखो अल्टीमेटली पायलट प्रोजेक्ट है ये अभी CBSE का, और उसमें जो नतीजा सामने आएगा उसके आधार पर मतलब आप कह सकते हैं कि अगले दो साल में इसको पूरे देश में इंप्लीमेंट करने की पूरी आ, कोशिश है। आ, आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो एक ऑपरेशन है जिसको कहा जाता है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ठीक है। It was the outcome of which of the following, किसके वजह से ये जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है वो निकल कर सामने आया था। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिले। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।